वेलकम वेलकम गाइज, आ जाओ बेटा फटाफट ऑनलाइन आ जाओ। आज एक दो मिनट थोड़ा लेट हो गए, ओके, थोड़ा टेक्निकल इशू हो गया था, अब वापस से क्लियर हो गया है सब कुछ, तो फटाफट ऑनलाइन आ जाओ सब लोग। आज हम लोग काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं आप लोगों का, इंड्यूस्ड ईएमएफ से रिलेटेड ही है, लेकिन उसके ऊपर थोड़ा एडवांस लेवल की बात करेंगे, थोड़ा एक्स्ट्रा चीजें जो है मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं। तो सब लोग जो है वो फटाफट ऑनलाइन आ जाओ, आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, short pitch winding, full pitch winding क्यों यूज करते हैं, क्या रीजन है, क्या इनका फिनोमिना होता है, तो इन सब के बारे में आज हम लोग जानेंगे। ओके, लास्ट तक बने रहना और सब लोग जो है फटाफट लाइव आ जाया करो। ओके, और लाइक करने का, अटेंडेंस लगाने का मतलब समझते हो ना आप, अपनी अटेंडेंस लगा दिया करो आते ही, ठीक है। तो जल्दी जल्दी ऑनलाइन आ जाओ बेटा, जल्दी जल्दी ऑनलाइन आ जाओ। आज हम पढ़ने वाले हैं Short Pitch Winding. जल्दी जल्दी आ जाओ सब लोग और कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल दिया करो मुझे आते ही, ठीक है। हाँ, हुक्म जी आ गए हैं, ओके। देखो बेटा मैं शुरू करने जा रहा हूं आज, ओके, ध्यान से सुनो। अब सब लोग जो है वो शांति से बैठ जाओ और टाइम वेस्ट ना करते हुए आप लोगों का मैं शुरू करने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना सब लोग, ओके। देखो सर, कल की जो क्लास हुई थी हमारी, उस क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था कि ईएमएफ को इंड्यूस जो है वो किस तरीके से किया जाता है और जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है उसका बिहेवियर क्या होता है। तो उन दोनों के बारे में हम लोगों ने जाना था कि कैसे कैसे एक आपका जो सिंक्रोनस जनरेटर होता है, उस सिंक्रोनस जनरेटर में कौन कौन सी वैल्यूज जो होती है वो अफेक्टेड करती है सिस्टम को, किस तरीके से हम लोग एवरेज वैल्यू वगैरह को चूज करते हैं, क्या उनके फॉर्मूलेज होते हैं, उन सब वैल्यूज को हमने चूज किया था। अब जरा ध्यान से समझने की कोशिश करना और ध्यान से क्लियरली तरीके से समझना जो भी मैं बोलने जा रहा हूं, ठीक है। गुड इवनिंग बेटा, ओके। देखो, कोई भी जो टॉपिक होता है ना, उस टॉपिक को पढ़ने का कुछ ना कुछ पर्पज होता है। बिना पर्पज के कोई भी चीज हम लोग पढ़ते नहीं है भाई, हमारे पास इतना एक्स्ट्रा टाइम नहीं है कि बिना मतलब के कोई चीजें पढ़ेंगे, ठीक है। तो हर एक टॉपिक का कुछ ना कुछ पर्पज होता है। अब ध्यान से समझना सर, ये Short Pitch Winding हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों हुई, क्या रीजन है कि हम लोग Short Pitch Winding को पढ़ते हैं, भाई क्या मतलब है इसका कि हमारे सिलेबस में Short Pitch Winding एड हुई, क्यों इसको हम लोग यूज करते हैं, तो इन सब चीजों के बारे में पहले थोड़ा सा जान लेते हैं, ध्यान से समझना सब लोग। देखो सर, हम लोगों ने ये देखा था कि जनरेटर में हमें इंड्यूस कराना है ईएमएफ, ठीक है। सर जनरेटर क्या होता है? सर ये जनरेटर जो होता है ना, इसके ऊपर यहां से थ्री फेज की सप्लाई हमें प्रोवाइड करता है प्रैक्टिकल लाइफ में, जो हमारे घरों में आती है, जो आप लोगों के जनरेटिंग स्टेशन से कहां पे आती है, आपके सब स्टेशन पे आती है। जैसे कोटा में आपका थर्मल पावर प्लांट है, आपका हाइड्रो पावर प्लांट है, तो वहां पे पावर क्या हो रही है आपकी, जनरेट हो रही है। वहां पे क्या लगे हुए हैं, जनरेटर्स लगे हुए हैं। अब वही कल वाला पूरा काम होगा और वो कल वाला काम होके वो यहां पे क्या करेंगे, एक ईएमएफ को डेवलप करेंगे।
थ्री फेज की सप्लाई आएगी, सही बात है, और यही सप्लाई हमारे घरों में आ रही है। अब प्रैक्टिकल लाइफ में हम लोग जो जानते हैं वो ये जानते हैं कि सर हमारे जो थ्री फेज की सप्लाई होती है वो सप्लाई कैसी होती है? तो सर वो सप्लाई होती है हमारी एसी। कौन सी सप्लाई होती है? एसी होती है। एसी का मतलब क्या है सर? एसी का मतलब है कि इस तरह की कोई सीक्वेंस रहेगी, ऐसा उसका बिहेवियर रहेगा, एकदम प्योरली साइनोसोडल। देखो मैं जिन बातों को समझाने जा रहा हूं उन बातों को थोड़ा ध्यान से समझना आप लोग, ठीक है? ओके सर, इस तरह का कर्व चाहिए मुझे। ये सर अगर मैं यहां से यहां देखूं तो ये आपका पाई होता है, ये आपका टू पाई होता है। मतलब सर ये जितने टाइम में एक साइकिल कंप्लीट करती है वो टाइम पीरियड होता है, और इसकी कुछ ना कुछ फ्रीक्वेंसी होगी सर। और प्रैक्टिकल लाइफ में हम फ्रीक्वेंसी कितनी रखते हैं? 50 हर्ट्ज रखते हैं। अरे क्या अलग अलग फ्रीक्वेंसी होती है क्या? कि भाई 50 भी है, 100 भी है, 150 भी है, 200 भी है, ऐसा होता है क्या? नहीं सर, ऐसा नहीं होता है। प्रैक्टिकल लाइफ में हमारी फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट है सर, हमें कितनी रखनी है? 50 हर्ट्ज रखनी है, दैट्स इट, 50 हर्ट्ज ही रखनी है हमें। ओके, अब ध्यान से सुनना होता क्या है सर, क्या हुआ, ये शेप मुझे जब अचीव करनी थी ना तो इस शेप के ऊपर बड़ा बवाल हुआ था जब हम लोगों ने कल पढ़ा था। क्या क्या बवाल हुआ था बेटा, जरा ध्यान से समझ। सर पहला बवाल ये हुआ था कि यहां पे ना जो आपका रोटर लगा हुआ था, देखो हर चीज को ध्यान से समझोगे तो लिंक कर पाओगे चीजों को एक दूसरे से, सारे टॉपिक एक दूसरे से इंटर रिलेटेड होते हैं, एक के बाद दूसरा क्यों पढ़ा जाता है? क्योंकि उसके बाद उसकी जरूरत पड़ रही है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इसीलिए इनका सीक्वेंस होता है। समझो सर, रोटर जो होता है ना, इसके ऊपर हमारी सप्लाई होती है डीसी, और सर इस डीसी सप्लाई की वजह से मैग्नेटिक फील्ड आता था, वो आता था कांस्टेंट। सही बात है सर। इस मैग्नेटिक फील्ड को ध्यान से समझना आप लोग, इस मैग्नेटिक फील्ड को एक टाइम चेंजिंग बनाने के लिए हम लोगों ने रोटर्स की डिजाइन पढ़ी थी, जिसमें हम लोगों ने सैलेंट पोल रोटर पढ़ा था, जिसमें हम लोगों ने सिलेंड्रिकल रोटर पढ़ा था। उन दोनों रोटर्स में हम लोगों ने जो डिजाइनिंग की, जो नंबर ऑफ टर्न्स हम लोगों ने डाले, वो number of turns, suppose that मैंने बोला ये आपका एक सिलेंड्रिकल रोटर है, तो इसमें इस तरीके से स्लॉट्स होते थे, इन स्लॉट्स में हम लोग नंबर ऑफ टर्न्स डालते थे, जैसे इसमें मैंने 100 डाल दिए, इसमें 90 डाल दिए, इसमें 80 डाल दिए, सही बात है नहीं है? तो उस हिसाब से क्या होता था, हमारा एक साइनोसोडल वेवफॉर्म जनरेट होती थी। मतलब हम कोशिश करते थे कि वो एकदम से साइनोसोडल ईएमएफ जनरेट हो, एकदम से साइनोसोडल फ्लक्स बने। लेकिन क्या ये जरूरी है कि जो मैंने नंबर ऑफ टर्न्स डाले हैं उससे एग्जैक्टली ऐसी वेवफॉर्म बन जाएगी? क्या ये जरूरी है? नहीं सर, कोई जरूरी नहीं है। अरे यार ये भी हो सकता है कि हो भी सकता है कि यहां पे 100 थे, यहां पे 90 डाले, हो सकता था एग्जैक्ट तब बनती जब यहां पे 101 होते, यहां पे मान लो 98 होते, हमें क्या पता, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो सकता है सिस्टम। अरे भाई एग्जैक्टली देखो ये तो स्मूथ कर्व है, बिल्कुल स्मूथ कर्व है, और हम लोगों ने जो कर्व बनाया था वो अप्रोक्सीमेट लिया था, ऐसे लिया था नहीं लिया था कि पहले में इतने नंबर ऑफ टर्न्स, फिर दूसरे में थोड़े इतने नंबर ऑफ टर्न्स, फिर तीसरे में थोड़े कम, इस तरीके से लिया था। तो इसका अप्रोक्सीमेशन कर्व बनाओगे वो कैसा बनेगा, कुछ ऐसा बनेगा।
कुछ ऐसा बनेगा, सही बात है नहीं है? मतलब ये एग्जैक्टली साइनोसोडल हो भी सकता है और साइनोसोडल से थोड़ा वेरी भी कर सकता है। हम लोगों ने एक अप्रोक्सीमेट टाइम चेंजिंग बिहेवियर बनाना चाहा था। अब देखो एक चीज का जरा ध्यान से समझना और सब लोग ना इस कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से क्लियर रखना, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट ना मुझे बार-बार बताना पड़ेगा, क्योंकि बार-बार यूज होगा आपका, हर मशीन में यूज होगा, हर जगह पे यूज होगा, सही बात है नहीं है? तो आज का ये टॉपिक है ना, ये सिर्फ सिंक्रोनस के लिए नहीं है, ये इंडक्शन के लिए भी है। मतलब जहां भी आप लोग एक एसी सप्लाई की बात करोगे, जहां भी एक एसी सिग्नल की बात करोगे, वहां पे आप लोगों को इस टॉपिक के बारे में बात करनी ही पड़ेगी, ठीक है? तो ध्यान से समझना क्या होता है। जैसे ये बात मैंने आप लोगों को पहले भी समझाई थी एक बार, ठीक है, और अगर नहीं समझाई हो या मान लो, मान लो आप लोगों के ट्रांसफार्मर में मैंने नहीं बताया हो, तो यहां पे आप लोग थोड़ा ध्यान से समझ लेना। देखो प्रैक्टिकल लाइफ में अगर मैं बात करूं, अब ध्यान से समझना सब लोग, ठीक है, ये जो टॉपिक मैं बताने जा रहा हूं यहां पे हल्का सा जो आपकी पांच मिनट बताऊंगा, ये पांच मिनट ओवरऑल सारे सब्जेक्ट्स के लिए है, सारे टॉपिक्स के लिए है, और ये कंपलसरी है, आपको पता होना चाहिए इसके बारे में, ठीक है। ध्यान से समझना क्या होता है कि प्रैक्टिकल लाइफ में अगर मैं सिग्नल्स की बात करूं ना कि सिग्नल्स कैसे होते हैं, तो सिग्नल्स ना मेनली दो तरह के होते हैं भाई। हम दो तरह के सिग्नल्स की बात करते हैं, एक हम बोलते हैं एसी सिग्नल और एक हम बोलते हैं कौन सा, डीसी सिग्नल। यही बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं, बताओ सब लोग, सही बात है। मतलब एसी सिग्नल वो जो इस तरीके से एकदम प्योर, ये जो सिग्नल है ना ये प्योर एसी है, ये बिल्कुल एसी है, बिल्कुल एसी है, ये प्योर एसी है। और ये जो सिग्नल है ना ये प्योर डीसी है, मतलब पूरा इस तरीके से प्योर डीसी सिग्नल है ये, सही बात है। मतलब प्योर एसी सिग्नल का मतलब वो होता है, ध्यान से समझना, जिसका शेप एग्जैक्टली साइनोसोडल कर्व की तरह होता है, एग्जैक्टली साइनोसोडल, कोई भी वेरिएशन नहीं बिल्कुल। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, इसमें एक फिक्स फ्रीक्वेंसी होती है, एक ही फ्रीक्वेंसी होती है इसकी। ऐसे नहीं कि इसकी फ्रीक्वेंसी 50 भी है, 60 भी है, 100 भी है, 200 भी है, 150 भी है, नहीं, एक ही है। मान लीजिए फिक्स, ये आपका प्योर साइनोसोडल सिग्नल हो गया, ये आपका प्योर डीसी है, सिर्फ कांस्टेंट वैल्यू, कोई वेरी नहीं कर रही है। अब मान लो क्या हम इसके अलावा और कोई सिग्नल नहीं पढ़ते क्या? वेलकम आशीष जी, सब लोग आ जाओ। क्या सर इसके अलावा हम और कोई सिग्नल नहीं देखते क्या? अरे प्रैक्टिकल लाइफ में हम बहुत सारे सिग्नल देखते हैं बेटा। कैसे देखते हैं? जैसे सर मैं एक सिग्नल ऐसा भी देखता हूं, ऐसा भी मिलता है मुझे कभी कभी, सही बात है सर। मैं तो जब पढ़ता हूं ना तब मैं ऐसा भी सिग्नल पढ़ता हूं, ऐसे आधा यूं फिर बंद फिर आधा यूं फिर और आगे, पढ़ते कि नहीं पढ़ते हम लोग ऐसे सिग्नल? काफी सारे सिग्नल्स पढ़ते हैं। तो फिर मैं इस सिग्नल को क्या बोलूंगा, इस सिग्नल को क्या बोलूंगा, मैं क्या बोलूं इसको, इसको क्या बोलूं, इसको क्या बोलूं? क्या मैं इसको डीसी बोल सकता हूं? नहीं सर, इसको मैं प्योर डीसी नहीं बोल सकता, क्योंकि कुछ टाइम के लिए कांस्टेंट है, फिर ये तो जीरो हो रहा है। लेकिन प्योर डीसी का मतलब तो होता है हमेशा कांस्टेंट।
मतलब मैं इसे प्योर डीसी नहीं बोल सकता। क्या मैं इसको प्योर एसी बोल सकता हूं क्या? नहीं सर, अगर ये पूरा इस तरीके से जा रहा होता तो बोलता कि ये प्योर एसी सिग्नल है, लेकिन ये प्योर एसी सिग्नल भी नहीं है। मतलब ना इसको मैं एसी बोल सकता हूं ना मैं इसको डीसी बोल सकता हूं। मतलब ये दोनों सिग्नल ना प्योर एसी सिग्नल है ना प्योर डीसी सिग्नल है। मतलब ये सिग्नल और ये सिग्नल, ये सिर्फ प्योर एसी और प्योर डीसी होते हैं। इन दोनों सिग्नल्स के अलावा दुनिया में जितने भी सिग्नल्स पाए जाते हैं वो ना तो प्योर एसी होते हैं ना प्योर डीसी होते हैं। तो फिर सर वो सिग्नल कौन से होते हैं? वो सिग्नल होते हैं बेटा मिक्सचर। क्या होते हैं? मिक्सचर। जैसे ध्यान से समझना, सपोज that, सपोज that, ध्यान से समझना क्या हुआ, आपके पास में एक कलर है, मान लो रेड कलर है, ठीक है, और आपके पास में एक कलर है, मान लो दूसरा ब्लू कलर है। रेड एकदम प्योर रेड था, वो बिल्कुल एग्जैक्टली रेड है। एक आपके पास में प्योरली ब्लू है, मतलब दो कलर है आपके पास में, एकदम एक प्योरली रेड है और एक आपके पास में एकदम प्योरली कौन सा है, ब्लू कलर है। दो अलग अलग कलर है। अब ये एग्जैक्ट रेड है, ये एग्जैक्ट ब्लू है। अब आपने क्या किया, इन दोनों को मिला दिया। क्या कर दिया, इन दोनों को मिला दिया। तो जैसे ही मिक्स करोगे ना तो कोई तीसरा कलर आप लोगों को मिल जाएगा। अब वो कलर ना रेड रहेगा, ओके हरिओम हरिओम जी, ओके, ना वो कलर आपका रेड रहेगा ना वो कलर आपका ब्लू रहेगा, कोई तीसरा ही कलर बन जाएगा, कोई तीसरा ही बन गया नया, सही है। अब जब तुम इस कलर को देखोगे, फाइनल रिजल्ट को देखोगे, तो ना तुम्हें इसमें रेड दिखेगा ना तुम्हें इसमें ब्लू दिखेगा, सही बात है कि नहीं है? लेकिन लेकिन अगर तुम इसके फॉर्मेशन को समझो, अगर इसको ब्रेकआउट करने की कोशिश करो, तो तुम्हें क्या पता लगेगा कि सर ये दो प्योर सिग्नल्स को मिला के बनाया है, एक रेड और एक ब्लू। मतलब ध्यान रखना, दुनिया में कोई भी चीज हो आपको डिफरेंट डिफरेंट तरह की चीजें दिख सकती है, लेकिन वो जो चीजें फॉर्म होती है ना वो प्योर चीजों के मिक्सर से बनती है। उनके मिक्सर से कोई अलग टाइप की चीज आप लोगों को मिलके सामने आ जाती है, सही बात है नहीं है? लेकिन अगर आप उसको डिवीजन करो तो उसमें अलग अलग तरह की चीजें निकलेगी और सारी चीजें कैसी होती है, प्योर होती है। मतलब प्रैक्टिकल लाइफ में सिग्नल सिर्फ दो ही होते हैं, एक आपका एसी सिग्नल होता है, एक आपका डीसी सिग्नल होता है। प्योर एसी सिग्नल ये होता है, प्योर डीसी सिग्नल ये होता है। इन दोनों को मिक्स करने से, इन दोनों को मिक्स करने से प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत सारे सिग्नल्स बन सकते हैं। जैसे ये एक सिग्नल है तो ये भी इन दोनों को मिक्स करके ही बनाया हुआ है, ये सिग्नल है तो ये भी इन दोनों को मिक्स करके ही बनाया हुआ है। अब अलग अलग रेशियो में, किसी में इसको ज्यादा मिला दिया, किसी में इसको कम मिला दिया, इसमें इसको ज्यादा मिला दिया, कम मिला दिया, तो ऐसे अलग अलग रेशियो में सिग्नल्स को मिक्स करके एक इंप्योर सिग्नल बनाया जाता है, एक अलग एक नया सिग्नल बनाया जाता है। लेकिन एक्चुअल में वो इन दोनों प्योर सिग्नल्स का क्या होता है, मिक्स्ड अप होता है। तो इस चीज को आप लोग अपने माइंड में क्लियरली रख के देखना, है ना, हमेशा ध्यान रखना इस चीज का, कभी कंफ्यूज मत होना। प्रैक्टिकल लाइफ में कोई सा भी सिग्नल हो, जैसे आप पढ़ते हो even signal, odd signal, clear है, कोई सा भी सिग्नल हो, एक जनरलाइज सिग्नल कोई सा भी हो, वो हमेशा दो प्योर सिग्नल्स या जितने भी प्योर सिग्नल प्रेजेंट होंगे उन प्योर सिग्नल्स से मिलकर ही बना हुआ होगा। क्लियर है? इंप्योर चीज हमेशा प्योर चीजों के मिक्सर से बनती है। अब ध्यान से समझना सर, मान लो आपने तो बोला कोई सा भी सिग्नल, ठीक है बेटा मैंने ये सिग्नल बोल दिया, आपका मन कर गया आपने इसे बना दिया, ठीक है सर ये एक सिग्नल है। अगर सर इस सिग्नल को मुझे लिखना हो कि ये सिग्नल क्या है, इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, इसमें डीसी कंपोनेंट है या नहीं है, क्या है ये सिग्नल, तो मैं इसको कैसे लिखूंगा? तो एक फिर क्या हुआ, साइंटिफिक तरीके से इनका, मैथमेटिकल तरीके से इनका आ, सबका रिजल्ट निकाला गया और एक जनरलाइज एक्सप्रेशन बनाया गया कि कोई भी सिग्नल हो वो एसी प्लस डीसी का मिक्सचर होता है। तो एक सिग्नल को रिप्रेजेंट करने के लिए एक जनरलाइज टर्म दी गई कि जैसे मैंने लिखा एफ ऑफ टी, तो इसका मतलब दिया गया कि ये कुछ ऐसा है कि F zero T, F one T, F two T, F three T, dash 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 N तक। सर इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है एफ जीरो टी का मतलब होता है DC signal, pure DC signal. ये कैसा है? ये इंप्योर नहीं है, ये बिल्कुल प्योर है, मतलब एफ जीरो टी ऐसा होगा, समझ गए? ये है आपका एफ जीरो टी, एक प्योर सिग्नल, बिल्कुल प्योर सिग्नल, सही है? ओके, एफ वन टी क्या है? इसके अलावा ये जितने भी सिग्नल्स होते हैं ये एक्स्ट्रा बचे हुए हैं, ये सारे के सारे सिग्नल कौन से होते हैं? प्योर एसी सिग्नल, क्योंकि आपके पास सिर्फ दो ही चीजें प्योर है, या तो डीसी या एसी। तो ये प्योर डीसी है, ये प्योर एसी है। अब इन सबको मिक्स करके आप कोई सा भी सिग्नल बना सकते हो। तो आप बोलोगे सर आपने फिर ये F1, F2, F3, F4 क्यों लिखा? क्योंकि बेटा देखें इसकी तो कोई फ्रीक्वेंसी होती नहीं है, लेकिन एक प्योर एसी सिग्नल की फ्रीक्वेंसी होती है, सही बात है नहीं है? जैसे सपोज that, जैसे सपोज that समझ, मैंने दो सिग्नल बनाए, ठीक है, एक ये मैंने सिग्नल बनाया, ये बिल्कुल एग्जैक्टली प्योर एसी सिग्नल है, सही बात है, ये एग्जैक्टली प्योर एसी सिग्नल है। मेरा मन किया मैंने एक और सिग्नल बना दिया, समझ, ये मैंने ऐसा बना दिया। क्या सर ये प्योर एसी सिग्नल नहीं है क्या? ये भी प्योर एसी सिग्नल है बेटा, लेकिन अगर इसकी फ्रीक्वेंसी एफ है तो इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है? टू एफ है, लेकिन इसमें सिर्फ टू एफ फ्रीक्वेंसी है, मतलब ये भी प्योर है, ये भी प्योर है, सही बात है नहीं है? अगर इन दोनों का आप मिक्स कर दोगे कोई तो तीसरा कोई नया ही सिग्नल बन जाएगा, ना वो एसी दिखेगा ना वो डीसी दिखेगा, सही बात है नहीं है? तो इस तरीके से इन सिग्नल्स का क्लासिफिकेशन किया जाता है। इसकी फ्रीक्वेंसी मान लो एफ नोड है तो इसकी फ्रीक्वेंसी बोली जाती है टू एफ नोड, इसकी फ्रीक्वेंसी बोली जाती है थ्री एफ नोड, और आगे चलोगे तो फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, मतलब अगर इसकी पचास है तो इसकी सौ, इसकी डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, सही बात है नहीं है? इन सिग्नल्स को बोला जाता है हार्मोनिक्स। क्या बोला जाता है इनको? हार्मोनिक्स, जो आप बार बार समझते हो, क्लियर है? तो ये तो होता है आपका फंडामेंटल सिग्नल। अब सर आप बोलोगे सर फंडामेंटल सिग्नल क्या होता है? फंडामेंटल सिग्नल वो सिग्नल जो आपको चाहिए, जो आपको जरूरत है, लेकिन अगर शेप में थोड़ा बहुत भी कुछ गड़बड़ हो गया ना तो प्योर एसी नहीं रहेगा, फिर उसमें इन सबका मिक्सअप आ जाएगा। तो इनको बोलते हैं हार्मोनिक्स। तो इसको बोला जाता है एफ टू को बोला जाता है सेकंड हार्मोनिक, जानते हो ना आप लोग ये तो।
एफ थ्री को क्या बोला जाएगा? थर्ड हार्मोनिक। तो इस तरीके से आपके सिस्टम में क्या प्रेजेंट हो जाते हैं? हार्मोनिक्स प्रेजेंट हो जाते हैं। अब ध्यान से समझना, अब आप बोलोगे सर ये सब चीजें हमें क्यों बता रहे हो, तो समझना बेटा मैं क्यों बता रहा हूं, इस चीज का रीजन थोड़ा आप लोग ध्यान से समझने की कोशिश करना। सुनना, देखो भाई एक बात बताओ, रोटर पे, अब मैं वापस आ जाता हूं अपने सिस्टम पे, ठीक है, ये मैंने जनरलाइज बता दिया, अब मैं वापस आ जाता हूं अपने टॉपिक के ऊपर, ध्यान से समझना। देखो सर, रोटर के ऊपर हम लोगों ने डीसी सप्लाई लगाई थी, फ्लक्स जो आ रहा था या मैग्नेटिक फील्ड जो था, बी जो था, वो कांस्टेंट आ रहा था, ठीक है सर। सर इसी फ्लक्स को साइनोसोडल बनाने के लिए मैंने क्या किया था, रोटर्स की डिजाइन की थी। किसकी डिजाइन, डिजाइन की थी? रोटर्स की। ओके सर, वो डिजाइन मैंने इस तरीके से की थी ताकि एक साइनोसोडल वेवफॉर्म बन पाए, एक अप्रोक्सीमेट साइनोसोडल वेवफॉर्म बन पाए। बट क्या वो एग्जैक्ट होती है कि नहीं सर? एग्जैक्ट नहीं होती है। तो बेटा जब वो वाला फ्लक्स जो तेरा खुद एग्जैक्ट साइनोसोडल नहीं है, जो खुद एग्जैक्ट साइनोसोडल नहीं है, जब वो जाके अटैच होगा स्टेटर की वाइंडिंग्स के ऊपर तो वो ईएमएफ इंड्यूस करेगा। हाँ, टाइम चेंजिंग बिहेवियर तूने इसकी वजह से बना दिया था, डिजाइन की वजह से, तो ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा। लेकिन क्या जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो एग्जैक्टली साइनोसोडल होगा क्या? नहीं सर, एग्जैक्टली नहीं होगा, हल्का फुल्का उसमें क्या आएगा, वेरिएशन आ सकता है। किसकी वजह से? डिजाइनिंग की वजह से। अगर डिजाइनिंग में कुछ आप लोगों ने प्रॉपर तरीके से उसको डिजाइन नहीं किया तो उसमें थोड़ा बहुत क्या आ सकता है सर, सिस्टम में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, सिस्टम में थोड़े बहुत क्या आ सकते हैं, हार्मोनिक्स आ सकते हैं। क्या आ सकते हैं? हार्मोनिक्स। अगर सिग्नल प्योर फंडामेंटल नहीं है, अगर सिग्नल में मान लो ये साइनोसोडल सिग्नल था और ये प्योर नहीं है, मान लो ये हल्का सा भी यूं बन गया, मान लो ऐसा बन रहा है, मान लो, ठीक है, मान लो ये ऐसा बन गया कुछ, ठीक है, तो ये कुछ कुछ साइनोसोडल की तरह दिख रहा है, लेकिन ये गैप आपका साइनोसोडल नहीं बना रहा। तो इतने से शेप की वजह से मतलब ये प्योर साइनोसोडल सिग्नल नहीं रहा है, मतलब इसमें कुछ क्या आ जाएंगे, हार्मोनिक्स आ जाएंगे। तो ये हार्मोनिक्स क्या मैं आउटपुट में चाहता हूं क्या? क्या मैं चाहता हूं कि ये मेरे पास आए? नहीं सर, हमारे सिस्टम को जो रिक्वायरमेंट होती है वो रिक्वायरमेंट होती है exactly pure sinusoidal signal. Sir इसका मतलब क्या है? सर इसका रीजन ये है बेटा, क्योंकि तुझे जो फ्रीक्वेंसी यूज करने के लिए दी गई है वो दी गई है 50 हर्ट्ज। अगर से, शेप में चेंज हुआ, सेकंड हार्मोनिक भी इसमें मिक्स हो गया तो इसकी फ्रीक्वेंसी तो 100 हो जाएगी, बताओ होगी कि नहीं होगी? इसकी फ्रीक्वेंसी 150 हो जाएगी, बताओ होगी कि नहीं होगी? सही बात है कि नहीं है? अरे सही है। और मैग्नेटिक फील्ड किसकी वजह से घूमता है सर? 120 एफ अपॉन पी। बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, समझो आप, हार्मोनिक से सिर्फ एक प्रॉब्लम नहीं है, बहुत सारी प्रॉब्लम है। और क्या प्रॉब्लम है सर? अगर मान लो सेकंड हार्मोनिक भी आ गया तो फ्रीक्वेंसी 100, उसके मैग्नेटिक फील्ड जो सेकंड हार्मोनिक की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड आएगा ना, उसका रोटेशन सर इससे दुगना हो जाएगा, क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी तो 50 ही है। मेन मैग्नेटिक फील्ड बेटा वो तो बेचारा 50 की स्पीड से घूम रहा है, लेकिन इसका तो 100 की वजह से आएगा, डबल स्पीड से घूमेगा। अगर तीसरा आ गया तो 3 गुना स्पीड से घूमेगा उसका मैग्नेटिक फील्ड। सही बात है नहीं है? तो ये तो बड़ी प्रॉब्लम है, हमें नहीं चाहिए, हमें बिल्कुल नहीं चाहिए कि हमारे सिस्टम में हार्मोनिक्स है। सही बात है नहीं है?
तो एक बात बताओ, हार्मोनिक्स क्यों आए थे? क्योंकि डिजाइनिंग प्रॉपर तरीके से नहीं हुई थी। अगर डिजाइनिंग एकदम प्रॉपर तरीके से हो जाती तो मेरे सिस्टम में मैं हार्मोनिक्स को एलिमिनेट कर सकता था, हार्मोनिक्स को खत्म कर सकता था। अब तूने एक बार बना दिया ना यार उसको, अब बना के तूने देख लिया, तुझे पता लग गया कि तेरे सिस्टम में हार्मोनिक्स आ रहे हैं, तो उस हार्मोनिक्स को एलिमिनेट करने की कोशिश कर। क्या करने की कोशिश कर? एलिमिनेट करने की कोशिश कर, क्योंकि जितने ज्यादा हार्मोनिक्स आएंगे तेरे सिस्टम में उतनी ही प्रॉब्लम क्रिएट होगी, ये तो हमें समझ में आ चुका है, सही है। तो उनको एलिमिनेट करने की कोशिश करेंगे। अब देखो हार्मोनिक्स आए किस वजह से? डिजाइनिंग की वजह से, क्योंकि डिजाइनिंग प्रॉपर नहीं हुई। तो अगर हार्मोनिक्स को एलिमिनेट करूंगा तो कैसे करूंगा? अरे डिजाइनिंग से ही करेगा। जो प्रॉपर नहीं हुई इसको कुछ प्रॉपर बनाने की कोशिश कर, जो प्रॉपर नहीं हुआ उसको थोड़ा प्रॉपर करने की कोशिश कर, ताकि वो हार्मोनिक्स को क्या कर पाए, एलिमिनेट कर पाए, एक प्योर सिग्नल आपको क्या कर पाए, प्रोवाइड कर पाए। सही बात है नहीं है? इसी वजह से, इसी सिस्टम की वजह से रोटर की जो डिजाइनिंग होती है उस रोटर की डिजाइनिंग में कुछ चेंजेस किए जाते हैं। किस वजह से? हार्मोनिक्स को एलिमिनेट करने की वजह से। और उन्हीं चेंजेस का हमारा टॉपिक है ये Short Pitch Winding, ये इन्हीं चेंजेस की वजह से। तो क्यों पढ़ा जाता है आपको समझ में आया। इसके बाद में एक और टॉपिक आएगा डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग, वो भी इसी का पार्ट होगा। सही बात है नहीं है? तो आपको पर्पज समझ में आना चाहिए कि कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं तो उसका पर्पज क्या है, हम क्यों पढ़ रहे हैं, उसका उसका भाई रीजन क्या है, क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग। सही बात है। तो ये पर्पज आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए कि हम लोग इसलिए इसको पढ़ रहे हैं। क्लियर है? अब चलूं मैं आगे, अब हम टॉपिक पढ़ सकते हैं हमारा। क्लियर है? ओके, ध्यान से सुनो, अब देखते हुए चलो, इसको मैं हटा देता हूं सबको, ठीक है। हाँ, अब हम टॉपिक पढ़ते हैं हमारा Short Pitch Winding. आप लोगों ने बार बार सुना होगा इसको, short pitch winding, full pitch winding वगैरह वगैरह बहुत सारी चीजें, ठीक है। हाँ, तो अब इनके बारे में हम लोग जान लेते हैं कि ये क्या होती है, हमारे टॉपिक के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है और ये क्या काम करती है। ओके, तो काम तो एक ही कराना है भाई मुझे, हार्मोनिक्स को हटाना है कैसे भी करके, सही बात है। ओके सुनो बेटा जरा ध्यान से, क्लियर है? ओके देखो <coughs> Short Pitch Winding, ध्यान से समझना सब लोग, ठीक है। देखो सर क्या होता है, सब लोग एकदम शांति से बैठ जाओ बिल्कुल, ठीक है, और शांति से समझना, ठीक है। एक सिंपल सा एग्जांपल दूंगा, बिल्कुल सिंपल, क्लियर है, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखो सपोज दैट ये एक आपका रोटर है, जहां समझ में नहीं आए तुरंत मुझे कमेंट कर देना, ठीक है, हाँ कोई भी प्रॉब्लम हो तो। ये आपका सपोज दैट एक रोटर है, ठीक है। दो डिजाइन बनाता हूं मैं ताकि आप लोगों को और भी थोड़ा क्लियरली समझ में आए। दो रोटर बना देता हूं, ठीक है, ताकि कंपैरिजन क्लियर हो जाएगा।
ओके, हाँ देखो बेटा, एक ही, एक ये है, एक ये है, दो तरह के रोटर है। सर ये रोटर के ऊपर हमारा काम क्या होता है बेटा? रोटर्स के ऊपर आपका पहला काम ये होता है वाइंडिंग करते हो। वाइंडिंग करना मैं सिखा चुका हूं आप लोगों को, ठीक है। आप लोगों ने क्या किया, इसमें बहुत सारे स्लॉट्स है इस तरीके से, इन स्लॉट्स में आप लोगों ने वाइंडिंग की है। अब मैं दो तरीके से वाइंडिंग करना सिखाऊंगा, दोनों को आप लोग थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करना। ये इसमें इस तरीके से क्या है, यहाँ पे स्लॉट्स है। अब भाई एक बात बताओ, आप लोगों के पास में एक तार है, समझ लो एक वायर है, उस वायर को आप लोगों के इस रोटर के चारों तरफ लपेटना है। अब किस किस तरीके से लपेट सकते हो समझो। जैसे ये आपका रोटर है, ठीक है, आपने वायर को लिया, आपने यहां से पकड़ा, वायर को पूरा खींचा, इधर से निकाला और इधर से निकाल के वापस ले आए, बन गया ना एक टर्न, बना कि नहीं बना बताओ, सही बात है। मतलब आप क्या कर सकते हो, आपने मान लो ये वायर है, मान लो इसकी सीध में ये दिख रहा है, तो यहां से आप लोगों ने, ठीक है, मैं इसको क्लियरली एग्जैक्टली ऊपर ही बना देता हूं ताकि आप लोगों को सीधा सीधा दिखे, सीधा, ठीक है। मान लो ये स्लॉट्स है, ठीक है, इस तरीके से ये एक स्लॉट्स है, ठीक है, ओके। मान लो आपने क्या किया, यहां से वायर को एंटर करवाया, समझा, दो पोजीशन बनेगी, ध्यान से समझना। यहां से वायर को एंटर करवाया और एग्जैक्टली इसके जस्ट अपोजिट वाले स्लॉट से वायर को क्या कर लिया, बाहर निकाल लिया। मतलब आप लोगों ने वायर को कहां पे रखा, यहां से और यहां पे। क्लियर है? वाइंडिंग को कैसे बना रहे हो आप, यहां से वायर को एंटर करा रहे हो और यहां से वायर को बाहर निकाल रहे हो, ऐसे लपेट रहे हो। अगले वाले स्लॉट के लिए यहां पे वायर को एंटर करवाया और यहां से बाहर निकाला। मान लो ये पहला वाला वायर है, इसको मैं वन वन डेज बोल देता हूं, ठीक है। तो दूसरे वाले वायर को आप लोगों ने यहां से, मतलब जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब इसको क्या बोलूंगा मैं, ध्यान से समझना। जब आप इस तरीके से एक कोयल को बनाओगे, इस तरीके से वायर्स को लपेटते जाओगे, लपेटते जाओगे, स्लॉट्स में लपेटोगे, तो एक वायर का गुच्छा आप लोगों को यहां मिलेगा, एक वायर का गुच्छा आपको यहां मिलेगा, और ये पूरे स्लॉट में क्या बन चुकी है, कोयल बन चुकी है। सही बात है नहीं है? तो ये वायर का गुच्छा जो आपका आउटपुट में बाहर मिल रहा है दो, इनको बोलते हैं कोयल साइड्स। क्या बोलते हैं इनको? Coil sides. क्लियर है? कंफ्यूजन नहीं है ना कोई भी? भाई आप लोगों ने ऐसे जो घुमा के यूं निकाला तो एक साइड ये निकल गई वायर की, एक साइड ये निकल गई, इनको बोलते हैं कोयल साइड्स। क्या बोलते हैं इनको? Coil sides. क्लियर है? ओके, तो ये हो गया आपके कोयल साइड्स, इनको बोला जाता है कोयल साइड्स। मैं इधर लिख देता हूं, ठीक है, क्या बोलते हैं इनको? कोयल साइड। क्लियर है नहीं है? अब यहां पे देखोगे तो इसके और इसके जस्ट दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है, मतलब कोयल साइड्स के बीच में यहां पे एंगल कितना है, देखो अगर ये पूरा 360 है मान लो, तो इन दोनों के बीच में एंगल कितना है सर? 180 डिग्री। कितना है बेटा? 180 डिग्री, 180 डिग्री, बिल्कुल सही है। तो मतलब यहां पे अगर आप बोलो कि कोयल साइड्स का जो एंगल है, मैं यहां लिख देता हूं, जो कोयल साइड्स का, या यहीं लिख लो, ठीक है, ओके। कोयल साइड्स का जो एंगल है यहां पे, वो एंगल आपको कितना दिख रहा है सर? डायरेक्ट 180 डिग्री। कोई कंफ्यूजन नहीं है ना? ओके, अब ध्यान से सुनो और, और चीजें भी ध्यान से समझते हुए चलो, सारी चीजें क्लियर होगी माइंड में। क्लियर है? ओके, देखो मैं एक और डायग्राम बनाता हूं।
ठीक है। सपोज दैट ये दूसरा एक रोटर है, मैंने बोला आप लोगों को बस तसल्ली रखा करो, ठीक है भाई। कई बच्चों के माइंड में ये चलता है कि वो क्या करते हैं, पहले से पढ़ चुके हैं दो दो तीन तीन बार, सही है, तो वो जब ऐसी चीज चलती है ना जो उन्होंने पढ़ रखी है तो वे सोचते हैं अरे यार पढ़ तो रखी है, ठीक है, हाँ अरे भाई मैं तो मशीन तो मैं भी पढ़ा चुका हूं, है ना, पता नहीं कितनी बार, काउंटिंग भी नहीं है, ओके सही है। पर मैं जब भी बताता हूं जब हमेशा ये सोचता हूं कि कुछ नया बताने की कोशिश करूं, ओके, तो ताकि आप लोगों को कुछ नया मिले, मैं हमेशा ये कोशिश करता हूं। ओके देखो, क्या सर मैं दूसरे तरीके से कोई वाइंडिंग कर सकता था? पहले में मैंने इसे क्या इस स्लॉट में एंटर करवाया, इससे निकाला। क्या किसी ने लिख के दे रखा है क्या कि यहां से एंटर करवाओगे तो उसके जस्ट अपोजिट से निकालो तो ही कोयल बनेगी? भाई किसी ने लिख के दे रखा है क्या? नहीं, किसी ने नहीं लिखा भाई, तुम्हारी मर्जी है। अब मेरी मर्जी तो यह है कि मैं इस वायर को यहां से एंटर करवाऊंगा और मेरी मर्जी यह है कि मैं यहां से निकालूंगा। मतलब मैं पहला जो कोयल बना रहा हूं ना, मैं ऐसे बनाऊंगा, यहां से एंटर करवाऊंगा और यहां से निकालूंगा। क्या कोयल नहीं बनेगी क्या? बिल्कुल बनेगी बेटा, तू ऐसे बनाएगा बिल्कुल कोयल बनेगी, क्यों नहीं बनेगी? बिल्कुल बनेगी, सही बात है। क्या इसके दो कोयल साइड्स नहीं मिलेंगे क्या? बिल्कुल मिलेंगे, क्यों नहीं मिलेंगे, सही बात है। और इन दोनों कोयल साइड्स के बीच में एंगल कितना होगा? अरे जो भी ये एंगल होगा, ये वाला जो एंगल होगा, यही तेरा क्या होगा, कोयल साइड्स के बीच में एंगल होगा, सही बात है नहीं है? ओके, तो यहां पे तूने इस तरीके से बना दिया, तो ये हो गया तेरे कोयल साइड्स। अब इनके बीच में एंगल कितना है? सर मुझे नहीं पता कितना एंगल है, पर जो भी होगा कुछ तो होगा, जो भी है कुछ तो होगा। ये दो कोयल साइड्स के बीच में, अब एक एक वर्ड को समझना क्योंकि एक एक वर्ड के ऊपर ही आप लोगों के क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। ओके, ये कोयल साइड्स के बीच में जो एंगल होते हैं, इन एंगल को बोला जाता है Coil span. क्या बोलते हैं? Coil span. किसी को कोई कंफ्यूजन है? क्या बोलते हैं इसको? Coil span. स्पैन का मतलब वेरिएशन। अब देखो इसके और इसके बीच में एंगल कितना है? इतना है। यहां पे और यहां पे एंगल कितना है? 180 डिग्री। मतलब इसके लिए Coil span कितना है, इसके लिए Coil span कितना है? तो सर Coil span वही होता है जो कोयल साइड्स के बीच में एंगल होता है, ठीक है। तो यहां पे Coil span कितना है सर? यहां पे Coil span है 180 डिग्री, और यहां पे कितना है सर? इनके बीच में जितना भी एंगल होगा, मुझे नहीं पता कितना है, पर जितना भी होगा उतना एंगल मेरा क्या कहलाएगा? Coil span कहलाएगा। कोई कंफ्यूजन नहीं है। दो तरीके से मैंने रोटर बना दिया। क्या ये वर्क नहीं करेगा? क्या क्यों नहीं करेगा? कोयल है, वायर है, सब कुछ है। क्या इस ये वर्क नहीं करेगा? क्या क्यों नहीं करेगा भाई? कोयल है, वायर है, इसमें भी सब कुछ है, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। हम लोगों ने अब तक कौन सा बनाना सीखा था? हम लोगों ने जो पढ़ा था, हम लोगों ने ये बेसिक है हमारा, हम हमेशा ऐसे बनाते हैं यूं, क्लियर है। ये हमारा आज नया आया है, ठीक है, तो इसके बारे में भी बात करेंगे आज, ठीक है। ओके, तो ये हमारा प्रैक्टिकल है। अब सोचो जरा ध्यान से, क्या होता है भाई रोटर का पर्पज क्या होता है? सर रोटर में आप लोगों का पहला काम होता है बनाओ स्लॉट्स डालो और स्लॉट्स में डाल दो वायर्स, बना दो कोयल, ठीक है, मैंने बना दिया। दूसरा काम क्या होता है सर? दूसरा काम होता है एक्साइटेशन। क्या लगाते हैं इसके ऊपर? डीसी सोर्स लगाते हैं सर।
सही बात है भाई, आप लोगों ने सब में ऊपर वायर कर दिया, अब बड़े बड़े सबके आधे गुच्छे एक तरफ, आधे गुच्छे एक तरफ, आधों को पॉजिटिव से जोड़ दिया, आधों को नेगेटिव से जोड़ दिया, करंट का फ्लो होना शुरू हो जाएगा। आधे वायर्स में करंट, मान लो ये ऐसे जा रही है तो आधे वायर्स में करंट एंटर करेगी, आधे से लीव करेगी। कितनी बार बता चुका हूं, सही बात है। क्या होगा सर, इस तरीके से मान लो करंट जा रही होगी तो ये एक मैग्नेटिक फील्ड को डेवलप कर देगा और एक चुंबक की तरह काम करने लग जाएगा। किसकी तरह काम करने लग जाएगा? एक चुंबक की तरह काम करने लग जाएगा। मान लो ऐसे जा रहा है तो इस तरीके से थंब नीचे आ जाएगा और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन नीचे की तरफ होगी। वेरी क्लियर, दो तीन दिन से यही पढ़ रहे हैं सर, सही बात है नहीं है? तो ये तो हमें पूरा क्लियर है, ठीक है। मतलब बेटा तेरा जो एक रोटर होता है, अगर उसके वायर्स में करंट का फ्लो होगा, अगर उसके ऊपर तू एक डीसी सोर्स लगाएगा तो वो एक किसका डेवलप करेगा? मैग्नेटिक फील्ड का। और रोटर का जो बिहेवियर हो जाएगा वो कैसे हो जाएगा? एज ए चुंबक। क्या बन गया ये? चुंबक बन गया। तो ये रोटर का मैग्नेटिक फील्ड का बिहेवियर होता है इस तरीके से। क्या है ये? एज ए चुंबक, सही बात है। इसका एक सिरा एन होगा और एक सिरा इसका एस होगा, कैसे भी बना दो ऊपर नीचे करंट की डायरेक्शन के अकॉर्डिंग। क्लियर है नहीं है? एक सिरा एस होगा और एक सिरा एन होगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट और खास बात क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट और खास बात यह है कि इस एस और एन के बीच में, इस एस और एन के लिए अगर मैं एंगल की बात करूं कि दोनों के बीच में एंगल कितना है, अरे बेटा सीधी सी बात है, अगर मैं अगर मैं आप लोगों से मान लो ऐसे बोल दूं कि ये एक चुंबक है, देखता हूं देखिए कितने लोग मान लेंगे। मैं बोल देता हूं कि ये एक चुंबक है जिसका ये एस है ये एन है, क्या सही बात है क्या ये? क्या मैग्नेटिक फील्ड ऐसे हो सकता है क्या? नहीं सर, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे बिल्कुल नहीं हो सकता, चुंबक ऐसी होती ही नहीं है। सही बात है नहीं है? चुंबक अगर बनेगी, अगर ये इसको बनाएगा चुंबक की तरह काम करेगा, तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन या तो यूं होगी या यूं होगी या ऐसे होगी या वैसे होगी, कैसे भी हो। लेकिन अगर मान लो ऐसे है तो ये एस ये एन, ऐसे बनेगा तो एस यहां पहुंच जाएगा, एन यहां पहुंच जाएगा। मतलब सर दोनों के बीच में एंगल हमेशा 180 डिग्री रहेगा, ये फिक्स है, ये कभी चेंज नहीं होना, हमेशा 180 डिग्री रहेगा। चलो ठीक है भैया, आपकी बात मान ली, क्लियर है नहीं है? तो यहां पे दोनों के बीच में एंगल कितना है, इनको बोलते हैं मैग्नेटिक पोल्स। क्लियर है नहीं है? तो एंगल बिटवीन द पोल्स कितने हैं? तो अगर आप बात करोगे एंगल बिटवीन द पोल्स, कौन से पोल्स? मैग्नेटिक पोल्स, कितना है सर? 180 डिग्री। कितना है? 180 डिग्री। अब एक बात बता बेटा, यहां पे जब तू वायर लगाएगा तो इनमें भी तू डीसी सोर्स लगाएगा, इसमें भी करंट जाएगी ऐसे ही, तो वापस से मैग्नेटिक फील्ड आएगा। अब मैग्नेटिक फील्ड को क्या मतलब है कि तूने इसका यहां लगा रखा है या इसका यहां लगा रखा है, किसका कहां लगा रखा है, उसे तो करंट जाएगी, मैग्नेटिक फील्ड आएगा, तो एन और एस तो हमेशा 180 डिग्री का बनाएंगे बनाएंगे, फिक्स है। सही बात है नहीं है? तो वो तो हमेशा 180 डिग्री का ही बनाएंगे, मतलब इनके बीच में जो एंगल बनेगा वो तो ऐसा ही बनेगा।
वेरी क्लियर, ऐसा ही बनेगा सर, सही बात है। तो मतलब ये होगी आपकी चुंबक, आपके मैग्नेटिक पोल्स हमेशा जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं, बिल्कुल क्लियर है। मान लो ये एस है, ये क्या है आपका एन है। तो अगर यहां पे अगर आप बात करो कि एस और एन के बीच में एंगल की अगर बात करो, angle between the magnetic poles, magnetic poles के बीच में एंगल कितना है सर? यहां भी 180 डिग्री है, यहां भी कितना है? 180 डिग्री है। अब इस डायग्राम में, इस डायग्राम में खास बात क्या है सर? इस डायग्राम में और इस डायग्राम में खास बात यह है कि यहां पे Coil span भी मैग्नेटिक पोल्स के एंगल, ये भी 180 है, ये एक सौ, ये भी 180 है, लेकिन यहां पे ये Coil span जो है वो 180 नहीं होके 180 से थोड़ा कम है सर। अगर यहां तक होता तो 180 बनता, बता बनता कि नहीं बनता? बिल्कुल क्लियर है, ओके। मतलब इस वाली वाइंडिंग के लिए आप क्या बोल सकते हो, इस वाली वाइंडिंग के लिए आप क्या बोल सकते हो? तो इस वाली वाइंडिंग के लिए आप ये बोल सकते हो कि angle between the poles, angle between the poles equals to किसके है यहां पे? Coil span में, दोनों बराबर है। लेकिन अगर यहां पे बात करोगे तो यहां पे क्या बोलोगे सर? यहां पे मैं बोलूंगा कि angle between the poles, poles के बीच में जो एंगल होगा वो ज्यादा है सर, किससे? Coil span से। किससे? Coil span से। या बोल देता हूं डज नॉट इक्वल्स टू, दोनों बराबर नहीं है। क्लियर है? ध्यान रखना, जब ये वाली कंडीशन आपकी आती है कि वो वाली वाइंडिंग जिसमें दो पोल्स के बीच में एंगल अगर Coil span के बराबर हो तो उस वाली वाइंडिंग को बोला जाता है Full Pitch Winding. क्या बोला जाता है उसको? Full pitch winding. अरे ये एक तरीके से समझ लो ये इसकी पिच है, यहां से यहां तक दौड़ना है इसको करंट को, ठीक है, ओके। तो अगर ये इसके बराबर है तो मतलब Full Pitch Winding. तो इनको क्या बोला जाता है? ये वाला डायग्राम किसका हो गया सर? ये हो गया आपका Full Pitch Winding. क्या बोलेंगे इसको? Full pitch winding. Full pitch है सर अगर दोनों बराबर हो। If your coil span is equal to the angle between the adjacent pole, clear है नहीं है? दो पोल्स के बीच में जो एंगल होता है वो आपका अगर Coil span के बराबर है तो उसको बोला जाता है Full Pitch Winding. अभी मैं आगे थोड़ा सा और एडवांस लेवल पे भी थोड़ा सा बताऊंगा, क्लियर है? पहले इसको समझ लो, बेस क्लियर हो जाएगा, फिर थोड़ा और भी बताऊंगा इसके बारे में, क्लियर है? हाँ, बस समझते हुए चला करो, देखो इंपॉर्टेंट है सारी चीजें। लेकिन यहां पे अगर angle between the poles it does not equal to your coil span, अगर बराबर नहीं है, ठीक है, या Coil span छोटा है, क्लियर है, तो इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है Short Pitch Winding. क्लियर है? इसका नाम क्या होता है? Short Pitch Winding. क्या बोलते हैं इसको? Short pitch winding. इसको बनाने का रीजन क्या था वो तो मैं पहले ही बता चुका हूं आप लोगों को कि इसको क्यों बनाते हैं हम लोग, ठीक है, ओके। और ये जो होता है ये पूरा, ये क्या कहलाता है? ये वन से वन डेज के बीच का एंगल, तो ये है आपका क्या? Coil span. Coil span की डेफिनेशन समझ गए ना? देखो दोनों की डेफिनेशन क्लियर होनी चाहिए। Coil span का मतलब है, देखो मैं लिखवा देता हूं, ठीक है, कई बच्चे जो होते हैं वो अपने नोट्स भी बनाते हैं, ठीक है। तो Coil span का मतलब क्या है? Coil span का मतलब है कि angle between the two adjacent side of a coil, एक कॉइल की दो साइड्स के बीच का एंगल आपका क्या कहलाता है? Coil span कहलाता है। दूसरा एक आपका कौन सा वर्ड आया है? ओके, और कौन सा है? एंगल बिटवीन द पोल्स, तो ये तो क्लियर ही होगा, ठीक है, कि दो एंगल्स के बीच में ये जो होता है वो आपका, आपका एन और एस के बीच में जो पोल होता है वो आपका ये कहलाता है। क्लियर है नहीं है? ओके, इसको Pole Pitch भी बोलते हैं, ठीक है, इसको Pole Pitch भी बोलते हैं। अगर कभी वर्ड आ जाए तो कंफ्यूज मत होना। इसको क्या भी बोलते हैं? Pole Pitch भी बोलते हैं, ठीक है, Pole Pitch का ही नाम होता है। ओके, या Pole Pitch को ही बोलते हैं एंगल बिटवीन दी टू। एक वर्ड है यहां पे, उसको समझना, एडजेसेंट ऑफ द पोल। ये एडजेसेंट का क्या मतलब है जो मैं बार बार लिख रहा हूं, ये एडजेसेंट का क्या मतलब है? एडजेसेंट का मतलब है कि जस्ट बाद वाला, जैसे ये कॉइल है तो इसके खुद की कॉइल का दूसरा सिरा तो जस्ट यहीं पे आएगा, सही बात है नहीं है? इसकी कहानी अभी आपको थोड़ी देर बाद में समझ में आएगी, जब मैं दो पोल को हटा के चार पोल लूंगा तो और भी क्लियर होगा ये। क्लियर है? तो अभी सबके क्लियर है। तो ये जो होता है ये Coil span कहलाती है, और सबसे इंपॉर्टेंट होता है इसमें वो ये होता है कि ये कितना एंगल जो है, देखो कितना एंगल कम रह गया, तो ये एंगल कहलाता है आपका अल्फा। क्या बोलते हैं इसको? अल्फा। समझ में आया नहीं आया? तो ये अल्फा कितना होगा? 180 degree minus coil span. Alpha कितना होगा? 180 degree minus coil span. सबके क्लियर है नहीं? तो इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। ओके, तो 180 degree minus coil span अगर मैं करूंगा, ठीक है, तो यहां पे थोड़ा स्पेस कम है, मैं यहां से इनको मिटा दूं, अब नीचे वालों को, नीचे वालों को मिटा दूं, आई थिंक सब लोग समझ गए होंगे, ठीक है। ओके, तो यहां से मैं इनको मिटा देता हूं। ओके, समझना जरा सब लोग। ओके, तो यहां पे जो अल्फा है बेटा, ये अल्फा क्या होता है? तो सर ये अल्फा जो होता है ये होता है मेरा 180 degree minus coil span. Clear है नहीं है? अल्फा जो होता है ये कितना हो जाएगा sir? 180 degree minus coil span. कुछ एंगल है, मतलब जितने से आपने यहां से जितना शिफ्ट कर दिया उस एंगल का नाम दे दिया मैंने अल्फा। क्लियर है? इस अल्फा का भी एक खास नाम होता है, कॉर्डेड एंगल। क्या बोलते हैं इसको? Chorded angle. कंफ्यूज मत हो जाना। इस अल्फा का भी एक खास नाम होता है, क्या बोलते हैं इसको? Chorded angle. क्या है ये कॉर्डेड एंगल? द एंगल जो डिफरेंस है किस किस में? Coil span में और आपके किस में? Pole Pitch में, दोनों में जो एंगल का डिफरेंस होता है वो आपका क्या कहलाता है? कॉर्डेड एंगल कहलाता है। तो ध्यान रखना, Short Pitch Winding को कभी-कभी, Short Pitch Winding को कभी-कभी जो बोला जाता है वो कॉर्डेड वाइंडिंग भी बोल दिया जाता है।
क्या भी बोल दिया जाता है इसको? कोर्डेड वाइंडिंग्स भी बोल दिया जाता है। इसका दूसरा नाम भी होता है कोर्डेड वाइंडिंग भी बोल देते हैं इसको। सही बात है कि नहीं है? क्या बोल देते हैं इसको? Chorded winding. अब एक बात बताओ बेटा, सपोज दैट भाई मुझे पता लग गया एक वाइंडिंग मैं ऐसे कर सकता हूं, दूसरी वाइंडिंग ऐसे कर सकता हूं कि यहां से किसी एंगल पे इस तरीके से लाके वाइंडिंग कर सकता हूं। क्यों जरूरत पड़ी मुझे? सर हार्मोनिक्स को एलिमिनेट करने के लिए। ठीक है, हार्मोनिक्स को एलिमिनेट करने के लिए तुझे जरूरत पड़ी, तूने यूज में कर लिया, अच्छी बात है। लेकिन हार्मोनिक्स को एलिमिनेट करना है, हार्मोनिक्स तो बहुत सारे हैं, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, बहुत सारे हार्मोनिक्स तो सही है। तेरे सिस्टम में कौन सा हार्मोनिक्स आ रहा है और तेरे सिस्टम को कौन सा हार्मोनिक परेशान कर रहा है? भाई जिस हार्मोनिक तेरे सिस्टम को जो परेशान कर रहा होगा तुझे उसी को तो हटाना है, सबसे थोड़ी मतलब है तुझे, नहीं है ना, तुझे सिर्फ उससे मतलब है जो हार्मोनिक तेरे सिस्टम को परेशान कर रहा है, बस उसको हटा ले, तेरा सिस्टम सही हो जाएगा। बिल्कुल करेक्ट है। तो एक्चुअल में ये इतनी होती है, यहां से लेके यहां तक ये वाला सिस्टम होता है। अब तुझे पता लग गया कि अगर मैं इसको यहां से हल्का सा भी ऐसे डिफरेंस करूंगा तो ये शॉर्ट पिच बन जाएगा, लेकिन ये अल्फा मैं कितना रखूं ये कैसे डिसाइड करूं? तो ये अल्फा आपका इस चीज से डिसाइड होता है कि आपको हार्मोनिक्स कौन सा एलिमिनेट करना है। भाई मान लो आपको दूसरा हटाना है, तीसरा हटाना है, चौथा हटाना है, पांचवा हटाना है, छठा हटाना है, कौन सा हटाना है। अब देखो एक बात तो आप जानते हो कि जैसे जैसे हार्मोनिक्स का ऑर्डर बढ़ता जाता है, जैसे आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, तो उनका मैग्नीट्यूड काफी कम हो जाता है, तो उनका इफेक्ट तो सिस्टम पे पड़ता नहीं है। आपके सिस्टम पे जो मेनली अफेक्टेड पड़ता है वो पड़ता है आपके तीसरे का, पांचवें का, सातवें का, इनका इफेक्ट बहुत ज्यादा पड़ता है आपके सिस्टम पे। सही बात है, ओड वाले हार्मोनिक्स का। इसके बारे में, हार्मोनिक्स के बारे में मैं आप लोगों को एसी जो machines है इनके हार्मोनिक्स के बारे में मैं आप लोगों को बहुत डिटेल में जानकारी दूंगा जब मैं आप लोगों को क्रावलिंग पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो वहां पे पूरा हार्मोनिक्स का ही जो है पूरा खेल है, तो वहां पे हार्मोनिक्स का बड़ा खेल है, तो मैं वहां पे आप लोगों को हार्मोनिक्स के बारे में बहुत डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। तो वहां पे बहुत क्लियर होएगी आप लोगों की चीजें, और भी काफी चीजें वहां पे क्लियर हो जाएगी, ठीक है, जब हम लोग क्रावलिंग पढ़ेंगे। ओके, अब देखो तो ये एंगल जो डिसाइड होता है वो किसके हिसाब से, कौन सा हार्मोनिक एलिमिनेट करना है, सही बात है नहीं है। तो इसकी कैलकुलेशन करने से एक फैक्टर आता है के ऑफ सी, फॉर्मूला याद रख लेना बस आप लोगों के लिए, फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है बस, ठीक है। के ऑफ सी क्या बोलते हैं इसको, तो इसका नाम होता है कॉर्डेड फैक्टर या Short Pitch Winding का फैक्टर। क्या रिप्रेजेंट करता है ये, तो के ऑफ सी क्या होता है, तो ये होता है cos of n alpha divide by two. क्या है ये, cos of n alpha divide by two. अब आप बोलोगे सर ये क्या मतलब है इसका, हमें तो समझ में ही नहीं है। के ऑफ सी, अब इसको मैं यूज कैसे करूं, एक बात बता। अरे यार बेटा एक बात जरा सुन, कल जब तूने पढ़ा था इंड्यूस्ड ईएमएफ, अभी मैं इसके बारे में और डिटेल थोड़ा बात करूंगा, ठीक है, ओके, तो तसल्ली रखना। देखो कल जब तूने पढ़ा था इंड्यूस्ड ईएमएफ की डेरिवेशन, तो तूने ईएमएफ निकाल लिया था, ठीक है।
मैं डायरेक्ट आरएमएस वैल्यू लिख देता हूं। आप लोगों ने ऐसा निकाला था कि 4.44 एन पर फेज थे ये, ठीक है, बार बार लिखने की जरूरत नहीं है ना, पता है ना सबको। ये एन जो थे ये पर फेज थे, ई जो था ये भी आपका पर फेज था, ओके, और यहां पे आपका फाई आ रहा था वो भी आपका एवरेज था, और ये आपकी फ्रीक्वेंसी थी, यही मिला था आपको, सही है। अब ये सिग्नल आपको साइनोसोडल नहीं मिला, इसमें आपको यहां पे कोस ओमेगा टी भी आता था, मैंने आरएमएस वैल्यू लिखी है डायरेक्ट, सही है, ओके। तो इसमें आपने मॉडिफाई करने के लिए आपने Short Pitch Winding बनाई, और इस Short Pitch Winding की वजह से ये अफेक्ट पड़ा केसी स्टोर्डेड फैक्टर। तो अब आपका नया, अब आपका नया ईएमएफ क्या हो जाएगा, तो अब आपका नया ईएमएफ जो हो जाएगा वो इस वाइंडिंग का इफेक्ट भी इसके ऊपर पड़ जाएगा, और ये हो जाएगा 4.44 केसी आ जाएगा इसके साथ में एन फाई एफ। क्लियर है नहीं है? मतलब ये फैक्टर भी यहां पे आ जाएगा के ऑफ सी। अब ये फैक्टर करेगा क्या, एक बात बताइए, फैक्टर करेगा क्या? मैं ये चाहता हूं, ध्यान से समझना मैं क्या चाहता हूं, मैं ये चाहता हूं कि सिस्टम के ऊपर हार्मोनिक का फर्क ना पड़े। सपोज दैट आपने बोल दिया मेरे सिस्टम को पांचवा हार्मोनिक बड़ा परेशान कर रहा है, आपने क्या बोला कि आपके सिस्टम को, लेट्स अज्यूम कि आपके सिस्टम में फिफ्थ हार्मोनिक आ रहा है और वो हार्मोनिक आपके सिस्टम को बड़ा परेशान कर रहा है। आप नहीं चाहते हो कि आपके सिस्टम में वो हार्मोनिक आए, आप नहीं चाहते हो हार्मोनिक आए, वो नहीं चाहते हो, आप उसको एलिमिनेट करना चाहते हो, सही बात है नहीं है? तो उसको मैं एलिमिनेट कैसे करूं? अरे जब तूने वाइंडिंग बनाई है तो कुछ इसी में कर, इसी की वजह से एलिमिनेशन होगा। अब तुझे ये तो पता लग गया कि अल्फा हम लोग इस तरीके से डिसाइड करते हैं कि हमें कौन सा हार्मोनिक एलिमिनेट करना है। अब सपोज दैट मुझे फिफ्थ हार्मोनिक एलिमिनेट करना है, इसको हटा देता हूं मैं, क्लियर है? तो मान लो आपको फिफ्थ हार्मोनिक एलिमिनेट करना है, तो मतलब एन की वैल्यू कितनी होगी? जैसे अगर मैं बात करूं फॉर फिफ्थ हार्मोनिक, किसके लिए बात करूं? फॉर फिफ्थ हार्मोनिक, तो एन की वैल्यू कितनी होगी? फाइव, पांचवें को हटाना है, सही बात है नहीं है? तो केसी क्या हो जाएगा सर? केसी जो बन जाएगा वो बन जाएगा cos of five alpha divide by two. बता बनेगा कि नहीं बनेगा? अब तुझे चेक क्या करना है कि इस फिफ्थ हार्मोनिक के लिए अल्फा कितना होना चाहिए ताकि फिफ्थ हार्मोनिक एलिमिनेट, एलिमिनेट होने का मतलब क्या है, उसका इफेक्ट गायब हो जाना। अब अगर इसके इफेक्ट को तुम गायब करना चाहते हो तो फिफ्थ हार्मोनिक की वजह से इंड्यूस होने वाला ईएमएफ कितना होना चाहिए भाई? फिफ्थ हार्मोनिक की वजह से इंड्यूस होने वाला ईएमएफ कितना होना चाहिए? जीरो, तभी तो उसका इफेक्ट खत्म होगा। कितना होना चाहिए? जीरो। तो कुछ ऐसा करो कि एन की वैल्यू फाइव हो जाए तो आपके के ऑफ सी की वैल्यू कितनी हो जाए? जीरो। तो जिसको एलिमिनेट करना चाहते हो उसकी वैल्यू डालो और उसके लिए केसी की वैल्यू को किसके बराबर कर दो? जीरो के बराबर कर दो, क्योंकि उसी का इफेक्ट तो तुम खत्म करना चाहते हो। सही बात है नहीं है? बिल्कुल क्लियर है ना? उसी का इफेक्ट हम खत्म करना चाहते हैं। तो अगर मैं फिफ्थ हार्मोनिक को एलिमिनेट करना चाहता हूं तो क्या करूंगा सर? इसकी वैल्यू को मैं इक्वल कर देता हूं किसके? जीरो के।
अब कोस थीटा की वैल्यू जीरो कब होती है बेटा बताओ जरा, कोस थीटा की वैल्यू जीरो कब होती है? सर कोस थीटा की वैल्यू जो जीरो होती है वो जीरो होती है पाई बाई टू के ऊपर। कहां होती है? पाई बाई टू के ऊपर। तो अगर ये एंगल मेरा पाई बाई टू के बराबर हो जाए, नब्बे डिग्री के बराबर हो जाए, तो मेरा काम बन जाएगा। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बोल रहा है। ओके, तो क्या हो जाएगा सर, मैं इसको ये लिख सकता हूं, इससे मुझे ये मिला कि फाइव अल्फा डिवाइड बाई टू की वैल्यू जो है वो पाई बाई टू के बराबर होनी चाहिए। अब देखिए टू से टू तो कैंसिल आउट हो गया, तो यहां से तुझे अल्फा की वैल्यू कितनी मिल जाएगी सर, अल्फा मिल जाएगा मुझे पाई बाई फाइव, मतलब एक सौ अस्सी डिवाइड बाई पांच करेगा तो कितना मिलेगा तुझे, पांच तीन पंद्रह, थर्टी सिक्स डिग्री। तो कितना एंगल, थर्टी सिक्स डिग्री। अगर इस अल्फा की वैल्यू तू छत्तीस डिग्री रख दे, थर्टी सिक्स डिग्री अगर तू रख दे तो क्या हो जाएगा सर, मेरे सिस्टम में से फिफ्थ हार्मोनिक क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, फिफ्थ हार्मोनिक मेरे सिस्टम में से एलिमिनेट हो जाएगा, उसका इफेक्ट यहां पे बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। क्लियर है नहीं है? ओके, तो इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है। क्लियर है? तो मैं एक जनरलाइज फॉर्मूला, ये समझ में आया ना आप लोगों को, सबके क्लियर है ना? ओके ओके, थर्टी एट आ रहा है, अरे एक सौ अस्सी डिवाइड बाई पांच करके देख लेना यार, ठीक है, पांच तीन पंद्रह और कितना बचा, तीन, थर्टी सिक्स ही तो आ रहा है यार, ठीक है। <laughs> ओके ठीक है, हाँ देखो तो ये आपका आ गया, इनको मैं हटा देता हूं यहां से, ठीक है। ओके देखो, समझते हुए चलो, कोई टॉपिक शुरू किया है तो उस टॉपिक के बारे में पूरी नॉलेज होना चाहिए, क्यों पढ़ रहे हैं, क्या रीजन है, क्या क्या हो सकता है उसमें, क्या क्या सब चीजें, सब कुछ पता होना चाहिए आपको, ठीक है। तो इसका मैं एक जनरलाइज टर्म निकाल देता हूं आपके लिए, ठीक है। के ऑफ सी तो ये मिल गया, फॉर एलिमिनेटिंग, फॉर एलिमिनेटिंग मतलब खत्म करने के लिए एंथ हार्मोनिक, एंथ हार्मोनिक को खत्म करने के लिए मुझे क्या करना चाहिए, तो क्या होना चाहिए, के ऑफ सी की वैल्यू जीरो करनी है आपको, ठीक है। तो मतलब आपका cos of n alpha divide by two की वैल्यू को करना है जीरो, तो आपके एन अल्फा बाई टू की वैल्यू बराबर होनी चाहिए पाई बाई टू के, तो यहां से आपका अल्फा किसके बराबर आ जाएगा, पाई बाई एन। मतलब अगर फिफ्थ को खत्म करना है तो पाई बाई फाइव अल्फा होना चाहिए, तीसरे को खत्म करना है तो पाई बाई थ्री होना चाहिए, सातवें को खत्म करना है तो पाई बाई सेवन होना चाहिए। क्लियर है सबके माइंड में, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा आई थिंक, सबके क्लियर है ये चीजें? ओके, अगर सबके क्लियर है तो मैं आगे और चीजें बताऊंगा आप लोगों को, और चीजें बताना पसंद करूंगा अगर आपको पता, ये पूरा क्लियर हुआ हो तो सब कुछ, ठीक है। ये होती है आपकी Short Pitch Winding. अभी इसी के बारे में और थोड़ा बताना है, क्लियर है? चलूं मैं आगे? ओके, ध्यान से सुनो बेटा और समझते हुए चलना, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, इसको हटा देता हूं, एक काम करता हूं, ठीक है। ओके ओके, देखो स्पेस, अ, की थोड़ी जरूरत है तो मैं इसको थोड़ा रिमूव कर देता हूं। ये आपका हो ही चुका है, ठीक है, ये आपका हो ही चुका है, ठीक है, ओके। देख लो, ध्यान से समझना, एक बात को जरा ध्यान से समझना कि आप लोगों को समझाने के लिए ना मैंने एक बहुत बेसिक एग्जांपल लिया था कि मतलब मैंने नंबर ऑफ पोल दो ही लिए थे, ठीक है सर, नंबर ऑफ पोल दो लिए थे। अगर नंबर ऑफ पोल दो नहीं होते, अगर नंबर ऑफ पोल चार होते, अगर नंबर ऑफ पोल छह होते, नंबर ऑफ पोल आठ होते, तो क्या बिहेवियर होता? इस कॉन्सेप्ट के ऊपर कभी-कभी एग्जामिनर आप लोगों को फांस लेता है। किस तरीके से फांसता है समझना ध्यान से। देखो, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट होता है, आप लोगों को पता होगा, समझना ध्यान से, क्लियर है? जिनको पता है ठीक है, नहीं पता है मैं आगे उसके बारे में उसका डेरिवेशन करवाऊंगा, आगे जब उसका, अ, नंबर आएगा जब उसके बारे में मैं बताऊंगा आप लोगों को, पर यहां समझ लो, वो आप शायद आपको पता होगा। आपको एक चीज पता होती है, क्या पता होती है कि फ्रीक्वेंसी ऑफ इलेक्ट्रिकल जो होती है वो आपका P बाई टू, ठीक है, ऑफ फ्रीक्वेंसी ऑफ मैकेनिकल के बराबर होती है। इतने में किसी को कोई कंफ्यूजन है क्या? ये सबको पता होता है क्या नहीं होता है? अगर किसी को यह बात नहीं पता है तो वो मुझे बोल सकता है, अगर किसी को यह बात नहीं पता है तो वो मुझे बोल सकता है कि frequency of electrical equals to P by two होता है फ्रीक्वेंसी ऑफ मैकेनिकल के। सबके क्लियर है ना ये बात? ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, ओके। और जिनके कंफ्यूजन है, जिनके कंफ्यूजन है वो एक मिनट के लिए देख लो बस। देखो, मान लो ये रोटर है और ठीक है, मान लो ये एक स्टेटर है, सपोज दैट ये एक स्टेटर है और इसके अंदर ये रोटर रखा हुआ है, इसके पास में दो पोल है और यहां पे एक वायर है स्टेटर के ऊपर, ये एस है ये एन है। आप देखना चाहते हो इंड्यूस होने वाला ईएमएफ कैसा होगा, शायद कल भी बताया था मैंने ये आपको, ठीक है, ओके। जब एस होगा ऊपर होगा तो यहां मैक्सिमम, जब एस घूम के इस तरीके से एक साइकिल बनाता था, कल बताया था ना मैंने इसके बारे में आप लोगों को, 360 का एंगल कल बताया था मैंने शायद ये आपको ना, हाँ बता दिया था, ओके। हाँ फिर भी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, सबको पता है ना ये, ओके। आगे फिर से आएगा तो आगे फिर से आएगा, जब मैं फिर से एक बार एक्सप्लेन आप लोगों को कर दूंगा अच्छे से, ठीक है, ओके। सुनो, अगर इस फ्रीक्वेंसी को मैं लिख दूं टू पाई एफ, अगर दोनों तरफ मैं टू पाई से मल्टीप्लाई कर दूं और टी से भी मल्टीप्लाई कर दूं, दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा आई थिंक इसके ऊपर, two pi F of M into T, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। टू पाई एफ को क्या लिख सकता हूं मैं, ओमेगा, ये ओमेगा टी हो गया, ये भी ओमेगा टी हो गया। ओमेगा टी का मतलब होता है एंगल थीटा, मतलब यही रिलेशन में ये भी लिख सकता हूं कि थीटा ऑफ इलेक्ट्रिकल जो होता है वो पी बाई टू के बराबर होता है थीटा ऑफ मैकेनिकल।
कोई कंफ्यूजन नहीं है ना इतने में तो, ठीक है, ओके। अब देखो अगर P की वैल्यू टू है, जो मैंने एग्जांपल आप लोगों को करवा दिया अभी, अगर P की वैल्यू टू होगी तो थीटा ऑफ इलेक्ट्रिकल और थीटा ऑफ मैकेनिकल जो होंगे वो कैसे होंगे, बराबर होंगे। दोनों कैसे होंगे, बराबर होंगे। मतलब मैकेनिकल में भी आपको वही दिखेगा। आ, संदीप जी क्या नहीं, ओके, किसके लिए नहीं बोल रहे हो आप, ठीक है, रिप्लाई करके मुझे बताना जरूर, ठीक है, नहीं पता होगा तो मैं जरूर बताऊंगा आप लोगों को, अगर कुछ भी प्रॉब्लम है तो जरूर, ठीक है, हाँ ओके, कोई डाउट नहीं रहेगा आपके माइंड में। तो थीटा ऑफ इलेक्ट्रिकल किसके बराबर हो गया, P इक्वल्स टू टू के लिए थीटा ऑफ मैकेनिकल के बराबर हो चुका है। कोई कंफ्यूजन नहीं है ना यहां तक, ओके क्लियर है। अब ध्यान से समझने की कोशिश करना, देखो ध्यान से, ठीक है, जिन बच्चों को नहीं पता है वो देख लो इधर, ठीक है। तो आई थिंक आप लोगों का मैसेज आया है, किसी ने भी नहीं बोला है तो इसका मतलब थोड़ा सा कंफ्यूजन है, देख लो एक बार, सब लोग देख लो बेटा, सब लोग ध्यान से देख लो, ओके। दोनों सेम होते हैं, हाँ दोनों सेम होते हैं बेटा, theta of electrical for P equals to two के लिए। ध्यान से देख लो एक बार सब लोग, जस्ट वन मिनट, एक मिनट के लिए सब लोग बोर्ड पे देख लो एक बार। देखो ये सपोज दैट आपका स्टेटर है, ठीक है, ओके, इसके अंदर ये एक रोटर रखा हुआ है, इसके अंदर दो पोल है, एक एन है एक एस है, ठीक है, ओके। फिर मैं यहां पे एक और बना देता हूं, ये एक स्टेटर है, इसके अंदर एक रोटर है और उसके पास में चार पोल है। कितने पोल है उसके पास? चार, ऐसे, ठीक है, इस तरीके से फोर पोल है, समझ गए। फोर पोल कैसे होते हैं? एनएस एनएस, कल भी बता चुका हूं मैं इसका मतलब हेटेरोपोलर स्ट्रक्चर में होते हैं, ठीक है, ओके। और ये इस तरीके से हो गया एनएस। मान लो इस वायर पे अटैच होने वाला मैग्नेटिक फील्ड देखना चाहता हूं मैं, समझना जरा ध्यान से, ठीक है, ओके। तो जब ये एन ऊपर रहेगा तो मान लो यहां पे इससे मैक्सिमम फ्लक्स अटैच हो रहा है इतना, जैसे ये वन पोजीशन पे है, ठीक है, जैसे ये एन घूम के यहां आएगा तो इनकी पोजीशन हो जाएगी ऐसे, एन पहुंच जाएगा यहां, एस पहुंच जाएगा यहां, ये सेकंड पोजीशन होगी। तो जब एन एस हो जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड इधर, भाई जैसे जैसे मूव करेगा मैग्नेटिक फील्ड कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, कम होता जाएगा। एक टाइम ऐसा आएगा जब एन यहां पहुंच जाएगा, एस इधर, मतलब मैग्नेटिक फील्ड पूरा इधर हो गया, इधर है ही नहीं, तो जीरो हो गया। अब घूमते घूमते एन इधर आएगा, एस इधर जाना लगेगा, तो एस का इफेक्ट इसके ऊपर पड़ने लगेगा, मतलब मैग्नेटिक फील्ड फिर से बढ़ने लगेगा, लेकिन जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में। जब एस वन पे पहुंच जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड मैक्सिमम। फिर आगे देखो अभी तो एक ही बार घूमा है, एस यहां पहुंचा है, एन यहां पहुंचा है आपका, मतलब 180 डिग्री का रोटेशन हुआ है अभी तक तो। फिर आगे चलेगा तो फिर से ये एस इससे दूर जाने लगेगा, मैग्नेटिक फील्ड फिर से कम होना शुरू होगा। जब एस यहां पहुंच जाएगा, एन यहां पहुंच जाएगा, तो फिर से जीरो हो जाएगा।
अब फिर वापस से एन इसकी तरफ जा रहा है तो फिर से मैग्नेटिक फील्ड बढ़ना शुरू होगा और बढ़ता बढ़ता यहां पहुंच जाएगा। एक टाइम ऐसा आएगा जब ये एन यहां वापस पहुंच जाएगा। मतलब एक आपका जो ये है आप लोगों का जो एक चुंबक है, इसने पूरा एक पूरा रोटेशन कंप्लीट कर लिया है। तो जब इसने पूरा रोटेशन कंप्लीट किया तो कर्व बना ऐसा। कितना एंगल हो गया इसका? ओके, कितना एंगल हो गया इसका? तो सर यहां से ये कोसाइन कर्व है और कोस का कर्व है, यहां से यहां तक इसका एंगल ये पूरा कितना है सर? 360 डिग्री हो गया। हो गया कि नहीं हो गया बता? और रोटर ने क्या किया? रोटर ने भी एक पूरा चक्कर काटा है, पूरा चक्कर काटा है, मतलब एक पूरा चक्कर काटने का मतलब क्या है कि वो भी 360 घूम गया है। तो जितना रोटर घूमा मैकेनिकली जो आपको दिखा, इलेक्ट्रिकली भी वही है। मतलब यहां के इसके लिए आपका theta of electrical theta of mechanical के बराबर है। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ पोल कितने थे? दो। समझ में आया होगा? नंबर ऑफ पोल टू के लिए theta of electrical theta of mechanical के बराबर होता है। अब आगे समझो, अगर ये कर्व ऐसा होता और यहां पे एक वायर होता तो अब इसका बताओ मुझे जरा, ये इंटरेस्टिंग हो जाएगा। कैसे समझो, यहां से जब आप चलोगे तो सपोज that पहले एन यहां पे होगा तो मैक्सिमम, अब ये एन यहां से दूर जाना शुरू ही होगा और एन यहां नहीं पहुंचेगा। एन जब यहां पहुंचेगा ना, इस पोजीशन पे यहां पे पहुंचेगा तो एस यहां आ जाएगा। अब एन इधर एस इधर, इसके ऊपर मैग्नेटिक फील्ड जीरो। अब जैसे ये एन यहां से नीचे जाना शुरू होगा, एस इसके पास में आना शुरू हो जाएगा, मतलब ये नेगेटिव में बढ़ने लग जाएगा। फिर एक टाइम ऐसा आएगा कि ये एस यहां पे पहुंच जाएगा तो नेगेटिव में मैक्सिमम। अभी देखो सिर्फ ये इतना सा घुमा है कि ये एन यहां पे आया है और ये एस यहां पे पहुंचा है, उसी में देखो इसने इतना रोटेशन कर लिया, मतलब सर दुगनी स्पीड से चल रहा हो ऐसा समझ लो आप। क्लियर है नहीं है? अब जैसे ये एस इधर मूव करना शुरू करेगा ये वापस इधर जाएगा, फिर ये वापस इधर जाएगा, फिर वापस इधर जाएगा और वापस इधर जाके इधर चले जाएगा। समझो जरा, ये जब एक पूरा रोटेशन करेगा ना तो ये आपका one two three four five six seven eight और नाइन इतनी पोजीशंस पे चलता है ये ऐसे। तो इसकी जितनी पोजीशन थी ना उसकी इसकी जस्ट डबल हो जाती है। तो यहां एंगल कितना हो गया? सेवन टू टू डिग्री। समझ में आया कि नहीं आया? अब देखो इसमें और इसमें एक रिलेशन है और उस रिलेशन को आप लोगों को ध्यान में रखना है। क्या रिलेशन है, ध्यान से समझना। यहां पे रोटर तो सिर्फ एक रोटेशन घुमा है, मतलब इसके लिए थीटा ऑफ मैकेनिकल कितना है 360 डिग्री, लेकिन थीटा ऑफ इलेक्ट्रिकल कितना हो गया 720 डिग्री। कितना है थीटा ऑफ इलेक्ट्रिकल? 720। अब एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछूंगा मैं आप लोगों से, नंबर ऑफ पोल चार हुए तो थीटा ऑफ इलेक्ट्रिकल दुगना हो गया थीटा ऑफ मैकेनिकल से। क्लियरली दिख भी रहा है कि अगर पी की वैल्यू अगर मान लो चार हो जाएगा तो फोर बाई टू मतलब डबल हो जाएगा, तो 360 इंटू दो मतलब 720 हो गया। ये तो क्लियर है सबके, ठीक है। और ये फॉर्मूला जिनको नहीं पता था वो थोड़ा सा देख भी लो, सबके क्लियर भी हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से समझना, मैं आप लोगों से एक सिर्फ एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर अगर आप लोगों ने दे दिया तो आप लोगों की सारी चीजें क्लियर है। समझो, जब यहां पे नंबर ऑफ पोल दो है, इन दोनों के बीच में एंगल कितना है? 180 डिग्री।
ये वो एंगल है जो आपको दिख रहा है, समझना। ये कौन सा एंगल है? ये वो एंगल है जो आपको दिख रहा है, 180 डिग्री। कितने पोल है यहां पे? दो। ये एंगल दिखा आपको, ये कौन सा एंगल है? जो दिखता है वो होता है मैकेनिकल, मतलब ये मैकेनिकल एंगल है। जब इलेक्ट्रिकल में देखा तो शुरू में यहां पे एन था, जब ये एन यहां से घूम के एन यहां आ गया और एस यहां पहुंच गया, तो यहां पे एन था, यहां पे एस था। कितना एंगल है यहां से यहां तक? 180 डिग्री। मतलब इलेक्ट्रिकल में भी 180 है, मैकेनिकल में भी 180 है, कोई कंफ्यूजन नहीं है ना। मतलब आपकी Pole Pitch, Pole Pitch क्या होती है? दो एडजेसेंट पोल के बीच में एंगल कितनी है इस कर्व के लिए? तो यहां पे मेरी Pole Pitch जो है वो कितनी है? 180 डिग्री। अब इसको चाहे तुम इलेक्ट्रिकल बोलो, इसको चाहे मैकेनिकल बोलो, क्योंकि इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल सेम ही है P equals to 2 के लिए। क्लियर है? इसको समझना जरा। दो एडजेसेंट पोल के बीच में एंगल, ये एन हो गया, इसके बाद में जस्ट दूसरा पोल कौन सा आ गया? ये एस। दोनों के बीच में एंगल कितना दिख रहा है आपको? कितना दिख रहा है बताओ जरा मेरे को। सर 90 डिग्री। कितना दिख रहा है? 90 डिग्री। ये दिख रहा है आपको, मतलब ये एंगल कौन सा है? मैकेनिकल। कौन सा एंगल है ये? मैकेनिकल। मतलब दो एडजेसेंट पोल के बीच में मैकेनिकल एंगल कितना है यहां पे? थीटा ऑफ ई कितना है? ओ थीटा ऑफ एम कितना है? 90 डिग्री। मैकेनिकल दिखा कि नहीं दिखा? लेकिन इलेक्ट्रिकल एंगल कितना है, ये इंटरेस्टिंग है। अब इलेक्ट्रिकल एंगल कैसे देखोगे समझो, यहां पे एन था पोजीशन नंबर 1, जब ये एन यहां से खिसकना शुरू हुआ तो जब ये पोजीशन 2 पे एन पहुंचा था, एस यहां पहुंचा था, तो आप यहां पहुंच चुके थे पोजीशन नंबर 2 पे। जब ये एन यहां से पहुंच के यहां पहुंचेगा तो ये वाला एस यहां पहुंच जाएगा, ये एन यहां से यहां तक मूव हुआ है, ये एन यहां पहुंचेगा तो ये वाला एस यहां पहुंच जाएगा, तो आप यहां पहुंच जाओगे। अब आपने चल लिया इतना और रोटर ने कितना चला, यहां से लेके इतना, समझ जरा ध्यान से। अब रोटर कितना एंगल चला है सर? रोटर चला है 90, लेकिन आप कितना चल लिए हो कर्व के हिसाब से? सर ये एंगल तो यहां से लेके यहां तक कोस में सर 180 डिग्री होता है। कितना होता है? 180 डिग्री। मतलब मैकेनिकली तो आप सिर्फ 90 चले हो, लेकिन इलेक्ट्रिकली कितना चल चुके हो? 180 चल चुके हो। मतलब अगर आप Pole Pitch की बात करोगे तो यहां भी 180 डिग्री मिला था इलेक्ट्रिकल, और यहां भी Pole Pitch कितना है? 180 डिग्री ही है, लेकिन कौन सा है? 180 डिग्री है, लेकिन इलेक्ट्रिकल है। इस चीज का ध्यान रखना आप लोग कि Pole Pitch की वैल्यू हमेशा हमेशा 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल होती है। कौन सी? 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल नहीं। मैकेनिकल चेंज हो सकता है नंबर ऑफ पोल्स के अकॉर्डिंग। जैसे यहां मैकेनिकल एंगल 180 था, लेकिन यहां Pole Pitch का मैकेनिकल एंगल कितना है? 90 डिग्री है। लेकिन यहां इलेक्ट्रिकल कितना है? 180, और यहां भी इलेक्ट्रिकल कितना है? 180। तो यही चीज समझाने के लिए मैंने ये दोनों लिए थे, ध्यान रखना। तो जो आपका अल्फा का जो फॉर्मूला होता है ना, उसमें ध्यान रखना, अल्फा जो मैंने लिखा था वो मैंने लिखा था ना 180 degree minus your coil span.
यही लिखा था कि नहीं लिखा था? तो ये 180 डिग्री जो आपको लेना है ना, ये कौन सा लेना है? इलेक्ट्रिकल लेना है, ध्यान रखना इस चीज का। कौन सा लेना है? इलेक्ट्रिकल, क्योंकि इलेक्ट्रिकल का ध्यान रखोगे तो आपके नंबर ऑफ पोल्स दो हो, चार हो, छह हो, आठ हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सबके लिए एप्लीकेबल है। क्योंकि Pole Pitch जो होती है वो सबके लिए 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल होती है, चाहे दो पोल हो, चार हो, छह हो, आठ हो, कितना भी। हाँ दीपक जी क्या बोल रहे हो? फॉर्मूले से हो जाएगा ये तो, हाँ फॉर्मूले से हो जाएगा, फॉर्मूले से हो जाएगा, लेकिन इस चीज का ओके ये Pole Pitch का पता नहीं चलेगा फॉर्मूले से, ठीक है, कि ये हमेशा 180 डिग्री एंगल ही रहना है। ओके हाँ, तो ये ये चीज जो है, हाँ वो चीज का ध्यान रखना, मैकेनिकल एंगल पता लग जाएगा तो आप निकाल सकते हो, ठीक है। मैंने दोनों तरीके से समझा दिया है, फॉर्मूले से भी और इस तरीके से भी, तो आई थिंक किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होगा अब, क्लियर है। अगर नंबर ऑफ पोल दो की जगह चार कर दे, चार की जगह छह कर दे, छह की जगह आठ कर दे, तो आप के ऑफ सी इजीली निकाल सकते हो, क्योंकि के ऑफ सी निकालने में सबसे ज्यादा मेन भूमिका होती है अल्फा निकालने की। और अल्फा में इस चीज का ध्यान रखना कि ये अल्फा की वैल्यू जो होती है वो 180 डिग्री माइनस आपको Coil span करना है, और ये 180 डिग्री आपको कौन सा लेना है? इलेक्ट्रिकल लेना है। That's very important. अब एग्जामिनर पता है क्या करता है? एग्जामिनर जो एंगल देता है ना Pole Pitch का, वो मैकेनिकल दे देता है आप लोगों को। कभी कभी ऐसे बोलेगा वो फोर नंबर ऑफ पोल्स है, उनके बीच में एंगल 90 डिग्री है। ध्यान रखना जब वो बोलेगा ना 90 डिग्री, और अगर बोलेगा मैकेनिकल तो ऐसे लिख के देगा आपको 90 डिग्री ब्रैकेट में लिखेगा मैकेनिकल, ऐसे लिख के देगा वो, ठीक है। हाँ, या तो नंबर ऑफ पोल्स बोलेगा नहीं, बोलेगा तो लिख के देगा, ठीक है। हाँ हमेशा, और इस चीज का ध्यान रखना, लिखे ना लिखे इलेक्ट्रिकल एंगल हमेशा कितना रहेगा, 180 डिग्री ही रहना है, ये क्लियर है। तो सब लोग जो है इस बात को अपने माइंड में सेट रखना, क्लियर है। आई थिंक ये टॉपिक आप लोगों के क्लियर हुआ होगा, Short Pitch Winding छोटा सा टॉपिक था, काफी टाइम ले लिया मैंने आप लोगों का, ठीक है ना, पर फिर भी आई थिंक सबके चीजें क्लियर रही होगी, ठीक है। और मस्त रहो, खुश रहो, और जो भी चीजें होती है पूछने लायक आप लोग मेरे से पूछ लिया करो। फोर पोल में 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल कैसे होगा सर? दो एडजस्टेंस पोल के बीच, देखना बेटा ये एंगल कितना है दो एडजेसेंस बीच पोल के बीच में, 90 डिग्री दिख रहा है ना तुझे? जो दिखता है ना वो मैकेनिकल होता है। सुरेश जी देख लो, जो दिखता है वो मैकेनिकल होता है, सही है, और जिस हिसाब से वेव मूव करती है वो होता है इलेक्ट्रिकल एंगल, क्लियर है। तो देखना जब एन यहां पे था तो तू यहां पे था, अब एन यहां से मूव करता करता इस पोजीशन पे जब पहुंचेगा तो एन यहां पहुंच गया, एस यहां पहुंचा है, मैग्नेटिक फील्ड कितना हो गया, जीरो। अब ये तेरा एन मूव करता करता जब यहां पहुंचेगा ना तो ये वाला एस, ये वाला एन पहुंचा है यहां पे, तो ये वाला एस पहुंच जाएगा यहां पे, और तू यहां से मूव कर चुका है यहां तक। अब तू सोच, मैकेनिकल तो तू सिर्फ इतना चला कि एन यहां से पहुंचा यहां तक, और इलेक्ट्रिकल कितना चल गया इसका रूप देख, यहां से मूव करता हुआ इधर करता हुआ इधर करता हुआ यहां तक कितना चल गया ये बता। कोस का कर्व है ना ये, ये कोस जीरो है, ये कोस 90 है, ये कोस 180 है, सही बात है, तो 180 डिग्री चल गया है तो, ठीक है।
ओके, हाँ फॉर्मूले में लगा के भी कर सकते हो। Okay, thank you very much बेटा, thank you all of you. Okay, thank you.